विल्कम तो दे चैनल एक्षाइम पूरी पूरी बूक का एक्षाइम चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उस पर क्लिक कीजिएगा पहला जो यह परग्राफ है यह कुछ खास नहीं कहता यह सिरफ इतनी सी बात यहता है कि जो लोग होते हैं वे एक जैसे नहीं होती कोई बुजर्ग हो सकता है कोई बच्चा हो सकता है कोई लड़की हो सकता है कोई लड़का हो सकता है किसी का occupation क्या हो सकता है किसी का क्या हो सकता है education में कोई literate हो सकता है कोई illiterate हो सकता है कोई highly qualified हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो लोग जो हैं वो अलग-अलग तरह से अपने आपको अलग बनाते हैं Next topic is sex composition Sex composition क्या दिखाता है कि किसी भी area में कितनी नर रहते हैं और कितनी नारी यानि कि women और men जो हैं किसी भी area में उनका जो number है वो एक important चीज है analyze करने को उससे काफी सारी चीज़ें हमें समझाती है जो ratio होता है between the number of women and men in the population is called sex ratio Sex ratio हम किसे कहते हैं men और women जितनी भी हैं उनका जो number है उनके बीच का ratio जब हम निकालते हैं वो sex ratio कहलाता है कुछ countries में male population upon female population in 2000 करते हैं that is number of males per thousand females बाकि जो दूसरी countries होती हैं जैसे कि इंडिया जैसी उसके अंदर क्या है कि हम लोग female की population को उपर रखते हैं male की population को नीचे into 1000 इसका अगर हम text में चले हैं that is number of female per thousand males so sex ratio number of male per thousand females से भी calculate हो सकता है और number of females per thousand males से भी calculate हो सकता है और ये sex ratio हमें काफी सारी चीजें बताता है हमें woman के status के बारे में बताता है किसी भी population में जहां पर जैसे कि ये जो next paragraph है in reasons where gender discrimination is rampant जहां पर gender discrimination बहुत ज़्यादा होता है male को favor बहुत ज़्यादा किया जाता है females पर अत्याचार होते हैं वहां पर हमेशा वहां का जो sex ratio होता है वो woman के हमेशा unfavorable होता है वो ऐसी society होती है जहां पर कन्या ब्रून हत्याई हो रही होती है female infanticide, female feeticide और इसके लवादा domestic violence और काफी ऐसे तरह के अत्याचार है जो एक woman के जनम लेने से शुरू होता है उसको coke के अंदर मार देना या बच्चे female child को मार देना और ऐसे करके पूरी जिन्दगी जो female के साथ अत्याचार होती है और male को favor किया जाता है यह सब जो है जिस society में होता है वहां की society के sex ratio हमेशा female के unfavorable रहती है एक चीज़ हमेशा याद रखनी है जैसा कि यहां लिखा हुआ है You must remember that more women in the population does not mean they have a better status It could be that men might have migrated to other areas for employment हमेशा यह ध्यान रखना किसी भी area में ऐसा है कि female की population ज्यादा है और male की population कम है इसका मतलब यह नहीं है इससे यह जरूरी नहीं है कि female का जो status है हमेशा अच्छा ही होगा उन पर अत्याचार नहीं हो रहीं होंगी ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है अच्छा भी हो सकता है लेकिन खराब भी हो सकता है जो ऐसा हो सकता है कि जो male की population कम है किसी area में वो इस वज़े से ना हो क्योंकि female प्यत्याचार नहीं हो रहे बलकि वो इस वज़े से भी हो सकते है कि male population country के बाहर चली गई है नौकरी की तलाश में employment के लिए country या किसी भी area में general area की हमें बात करनी चाहिए तो area से बाहर निकल करके चली गई है चले गए है males तो जो females हैं वो obviously ज्यादा नंबर पे रह जाएंगी चाहे है उन पर अत्याचार हो natural advantage versus social disadvantage इसमें ये बता रखा है कि जो females होती है जो women होती है उनकी body ऐसी होती है कि वो ज्यादा जो कोई भी illness आती है कोई बिमारी आती है उन पर attack करती है या कोई बदलाव आता है जो ये सब चीजे हैं उसको ज्यादा सह जाती है उनमें इतनी power होती है जबकि जो बजाए males के ये एक biological advantage nature की तरफ से female को मिला है कि उनकी body किसी भी disease का कोई attack हो गया है उनके उपर किसी भी कोई भी बिमारी लग गई है या कोई बदलाव आ रहा है कोई shock है कोई suddenness है उससे female की body जो है वो बहुत ही जल्दी से उस पे उभर आती है बजाए males की लेकिन मगर जो female के साथ इतने अत्याचार होते हैं जो society ने female को एक liability की तरह देख रखा है उसकी वज़े से ये जो natural advantage है ये कहीं नजरी नहीं आता मतलब क्योंकि female की situation overall बड़ी ही vulnerable रहती है बड़ी ही खराब रहती है क्योंकि उन पर इतने अत्याचार किये जाते हैं despite the fact कि उनकी body जो है किसी भी disease से लड़ने के लिए किसी भी shock या कुछ भी ऐसा है कोई भी suddenness उनकी जो body में आ गई है तो उससे उभरने में उनकी body ज्यादा काम्याब होती है On an average the world population reflects the sex ratio of 102 males per 100 female कहने का मतलब है कि 100 females per 102 males है जबकि ये 100-100 होना चाहिए okay equal होना चाहिए the highest sex ratio in the world has been recorded in Latvia Latvia में सबसे ज्यादा sex ratio है where there are 85 males per 100 female 100 females per 85 males ही है और जबकि हम कतर की बात करें तो 3-1-1 males है per 100 female पर यानि कि 100 ओरतों पर कितने males है 3-1-1 males the world pattern of sex ratio does not exhibit variation in developed reason of the world the sex ratio is favorable for females in 139 countries of the world and unfavorable for them in 72 countries listed by United Nations जितनी भी UN में countries हैं उनकी अगर हम बात करें तो 139 countries ऐसी हैं जहां पर sex ratio female के लिए favorable है और जबकि बाकी बची जो 72 72 यानि कि 72 countries हैं उनमें female का sex ratio खराब है female से sex ratio unfavorable है अगर हम general उसकी बात करें तो Asia का sex ratio low है जिसमें इंडिया भी आता है तो countries like China, India, Saudi Arabia, Pakistan, Afghanistan ये कुछ ऐसे countries हैं जिनका lower sex ratio है इवन अगर हम Asia की in general बात करें तो जो Arab countries हैं जो Middle East की countries हैं वहाँ पर तो ladies को बिलकुल भी आजादी नहीं है वो car drive नहीं कर सकती उन पर बहुत तरह के restrictions हैं जो males पर नहीं है Saudi Arabia में तो recently अभी उन्होंने allow किया है कि चलो women भी car drive कर सकती है and all that काफी सारे restriction हैं उन्हें अपना धके रखना है and all that इसके अलावा China, India की भी बात की जाए तो हम आसपास अपने देखते ही हैं society में कि किस तरह से males को favorable position में रखा जाता है और female को पेत्याचार किये जाते हैं आसपास रोज हम newspapers में पढ़ते हैं and I don't want to go there but the fact is that कि हमारा country या Asia के जो ये countries है China, India, Saudi Arabia, Pakistan, Afghanistan they all have low sex ratio क्योंकि यहाँ पर अभी भी females को as compared to the European countries बहुत discrimination females का है on the other extreme is the greater part of Europe Europe की जो countries है वहाँ पर जो males है वो minority में है वहाँ पर males कम है तो ये males कम है कुछ तो इस वज़े से हैं क्योंकि बाहर चले गए वो नोकरी के कलाश में out migration होता है males का ज्यादा females का उतना नहीं होता और females के यहाँ पर situation भी better है जो Europe में females के situation better है बजाए Asia के Then is the age structure Age structure represents the number of people of different age groups Age structure ये दिखाता है कि कितने लोग हैं अलग-अलग age के मतलब कि बच्चे कितने हैं जवान कितने हैं बुजूर्ग कितने हैं तो ये एक अच्छा indicator है population composition का अगर 15 से 59 years की जो age होती है 15 से 59 years के बीच में लोग अगर ज्यादा होंगे तो ये होती है working population यानि कि काम करने वाले लोग ज्यादा है country को asset ज्यादा है अगर 60 से उपर के लोग होंगे ज्यादा तो वो क्या होती है वो age population होती है मतलब कि उस population में बूढ़े लोग ज्यादा होते है अब बूढ़े लोग काम तो करते नहीं उनको और उनका health का खर्चा अलग से आता है तो वो health care facility पर ज्यादा spend करने वाली population हो जाती है अगर बच्चे हैं 15 से नीचे अगर बच्चे हैं यंग population है तो इसका मतलब वहां का birth rate ज्यादा है और population youthful है मतलब बच्चा population है और इंडिया की population में अगर हम बात करें तो इंडिया have मतलब इंडिया में जो working population है वो इस वक्त बहुत ज्यादा है then is the age sex pyramid देखो age sex structure की पहले बात करते हैं पिरामिड की बात में करेंगे age उपर हमने पढ़ा age structure age structure क्या था कि अलग-अलग लोग किस age के हैं उनको category wise की मतलब बूढ हैं, बुजूर्ग हैं, जवान हैं तो number of people जो different age groups में है age sex pyramid में फिर female male भी आ जाता है कि अलग-अलग age के कितने females हैं और कितने males हैं ये दोनों का number जब हम male female भी segregation कर देते हैं इस चीज़ का भी तो वो age sex structure बन जाता है और एक population pyramid यूज होता है इस age sex structure को show करने के लिए जिसको के हम कहते हैं age sex pyramid यहाँ पर ये जो pyramid बने हुए हैं ये नाइजीरिया का और नीचे ये औस्ट्रेलिया का ये फिगर है ये सारा इसको हम age sex pyramid कहते हैं अब इस shape के अगर हम बात की जाए तो left side पे male होते हैं जिसके आप अड़जासेंट जो आपके इसके side में जो ऑस्ट्रेलिया का आपने figure देख रखा है left side में male है right side में females हैं और यहाँ पर जो x-axis पर यह जो number लिखे हैं 0 to 4, 5 to 9, 10 to 14 and so on ये age है कि कितने age में कितने males हैं कितने females हैं तो यहाँ पर तुम देख सकते हैं 0 to 4 नीचे percentage दे रखी है 6420246 okay तो यह percentage है यह male की percentage है यानि कि यह जो take minute let me bring on the highlighter यहाँ पर देखो यह जो 2 लिखा है यह जो percentage है ना it's not getting highlighted okay so यह percentage है mainly यह percentage है कि 2% 4% और यह age group दे रखा है यहाँ पर यह जो यह है यह तो है age group और कितने age के कितने लोग है यहाँ पर okay I hope I'm able to make you clear otherwise tell me in the comment section I'll make a different video on the pyramid okay then is expanding population देखो पहले तीन टाइप के pyramid होते हैं पहला है expanding population अब expanding population जो है यहाँ पर example दे रखा है Nigeria का तुम यह pyramid देखोगे तो triangle जैसा pyramid है यहाँ पर तुमें देख रहे हो triangle जैसा पिरामिड है इसका wide base है यानि कि जो नीचे का जो है 0 to 4 देखो कितना wide है और फिर धीरे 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 यह घटता रहता है तो यहां तुम देख सकते हो धीरे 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 इसके बाद population कम हो रही है बच्चा population यानि कि यहां पर सबसे ज्यादा है यानि कि यहां पर बर्थ रेट बहुत ज्यादा होता है और जो बच्चे हैं वो बहुत ज्यादा है और यह इस टाइप के जो पिरामिड होते हैं ट्राइंगूलर टाइप के यह ज्यादा तर जो कम डेवलप कंट्री हैं जो मतलब जिन्होंने अच्छा डेवलप नहीं किया उनके होते हैं जैसी कि अगर आप बांगलादेश और मेकसिको का भी ऐसा ही पिरामिड बनाओगे तो वो ऐसा ही दिखेगा यानि कि यहां पर क्या है बांगे बर्थ रेट बहुत जएदा है बच्चे पोपॉलिशन बहुत ज्यादा है यहां पर then is the constant population देखो जो constant population होती है इसके अंदर क्या है की यहां पर क्या है की यह bell shaped होता है ब待 बेल जैसा दीखेगा घंटे जैसा दीखेगा यहां पर क्या होता है कि भेथ पर्थ रेट और डेिट रेट लग बग एक्वल वता है मतलब जितने लोग जनम रहे हैं उतने ही प्रपोर्षन में लोग मर रही हैं तो जिसके वज़े से क्या होता है एक इक अदर आने वाले वक्त में यह बढ़ेंगी बहुत ज्यादा पपॉलीशन. जबकि कॉंस्टन पपॉलीशन में के इस लाइक कॉंस्टन. मतलब कहने का चाहएक प्रपॉर्शन रहेगा आने वाले वक्त में ना तो यह बढ़ेंगी ना यह घटेंगी. कहने का मतलब है कि constant रहेगी the next is the declining population Japan इसका एक example है नीचे यहां पर जापान का आपको pyramid दे रखा है AIDS X Pyramid यहां पर तुम देखो तो narrow base है जो 0 to 4 में जो यानि कि जो बच्चों का जो proportion है देखो एक कितना छूटा है you can see here कि मतलब कितना ज्यादा कम बच्चे जनम रहे है death rate भी low है कहने का मतलब यह है कि इस तरह का जो pyramid होता है जैसे जापान है जापान के population decline कर रही है तुम यह समझो आने वाले वक्त में यह उपर जितनी जो भी population तुमें दिख रही है आने वाले वक्त में यह नहीं रहने वाली इनकी death हो जाएगी फिर नई generation आएगी अब अगर बच्चे ही इतने से होंगे 0 to 4 तो इनकी population घटने लग जाएगी आने वाले वक्त में तो जापान का जो यह एक pyramid है यह दिखाता है एक narrow base है कि birth rate भी low है death rate भी low है और जापान का लगबग यह जो population pyramid है यही कहता है कि किस तरह से population इसकी decline कर जाएगी जो developed countries के population होती है वो या तो होती है zero या negative चितनी भी countries हैं जो developed हो चुकी है rich है advanced है या तो उनकी population घट रही है या फिर उनकी population ना घट रही है ना बढ़ रही है मगर जो less developed है जो अभी तक developed नहीं हुई है अभी तक जिनका विकास नहीं हुआ है वहाँ पर तो बढ़ी जा रही है यह एक नया phenomenon है population aging is the process by which a share of older population becomes proportionally larger population aging का मतलब है कि किसी भी area में किसी भी country में यदी बूढ़े लोग बढ़ जाएं बाकी population की comparison में अगर बूढ़े लोग बढ़ जाएं तो उसको हम population aging कहते हैं कई सारी developed countries में यही हाल हो रहा है वहाँ पर जो बूढ़े लोग हैं वो बढ़ रही हैं 80, 90, 70 से उपर साल मतलब कि उनके वो लंबा जी रहे हैं 90 साल, 80 साल और भी उंचा-उंचा मतलब कहने का है कि उनके वहाँ पर facilities अच्छी हैं medical facilities and all that इतना development है तो वहाँ पर लोगों के जीने का time भी भढ़ चुका है life expectancy भी भढ़ चुकी है और इसके साथ ही उन areas में क्या है लोग ज़्यादा जनम नहीं रहे birth rate जो है वो कम है तो अब बच्चे जनम नहीं रहे तो और बुढ़े जो हैं उनका time period भढ़ता जा रहा है जीने का तो obviously वहाँ पर जो बुढ़े लोग हैं वो proportionally जो है वो ज्यादा हो रहे है so next is वैसे तो काफी small small topic है rural urban composition, literacy and occupation structure but I feel that I should explain it in the next part so this is the end of this video thanks for watching it as always stay tuned to shining shining stars नहीं exam proof hold like this so stay tuned to exam proof कर थार